Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज मैं एक बहुत झटपट बनने वाली बहुत टेस्टी चटनी लेकर आई हूँ, जिसके INGREDIENTS हर एक घर में मौजूद हैं और बहुत आसानी से अवेलेबल हैं। ये देखिए, मैंने ये दो प्याज ली हैं, ये दो प्याज हैं, दो टमाटर हैं, लाल टमाटर, और ये हरी मिर्च बहुत तीखी है तो मैंने एक ली है, आप दो डाल सकते हैं, और नमक है और कुछ नहीं डालना है। आप इसको एक बार बनाकर देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले टमाटर का जो ये भाग है इसको निकाल कर फेंक देंगे और मिक्सी का जार लेंगे और इसके मोटे-मोटे पीस करके इसमें डाल देंगे। देखिए, मैं आपको बार-बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाती हूँ तो ये सोचकर बनाती हूँ कि ये आपको पसंद आएगी। आप बनाकर देखेंगे तभी आपको पता चलेगा, तो बनाकर जरूर देखिए, तो बहुत आसान है, ना गैस की जरूरत है और ये बस कच्ची पिसने वाली है। और हम सोचेंगे कि नहीं ये अच्छी नहीं लगेगी, बट खाकर देखिएगा बहुत टेस्टी। दोनों प्याज को भी हम इसमें मोटा-मोटा काट लेंगे। और हरी मिर्च तीखी हो तो अच्छी लगती है, चटपटी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं। इसको भी तोड़कर डाल देंगे और ये डालेंगे अब हम इसमें नमक स्वाद के अनुसार। पहले थोड़ा डालिए, खाकर देखिए, फिर आ, अगर कम लगता है तो आप और ऐड कर सकते हैं। अगर शुरू में ही ज्यादा हो जाएगा ना तो आप आ, फिर कड़वी हो जाएगी, आपको कुछ और ऐड करना पड़ेगा, कुछ और टमाटर, कुछ और प्याज। तो आइए अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। और जार को हमने लगा दिया है, अब हम इसको चलाने वाले हैं। थोड़ा रुक रुक कर चलाएंगे हम। देखिए, एक बार पिसने के बाद ये ऐसा लग रहा है। मैंने टेस्ट करके देखा है, नमक थोड़ा कम है तो मैं नमक ऐड कर रही हूँ और एक बार और चलाऊंगी। अगर आप एकदम लगातार चला देंगे ना तो ये पेस्ट बन जाएगा, जैसे हम सब्जी के लिए बनाते हैं। तो हमें थोड़ा दरदरा रखना है। ओपन करके देखते हैं और ये देखिए, दरदरी चटनी जो है वो बनकर तैयार है। ये आप देख सकते हैं, इतना दरदरा हमें चाहिए। और आप खाकर देखिएगा, ये बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो देखिए, कभी-कभी कैमरे में ना कलर नहीं आता है, आ, रेड है, थोड़ा सा वाइट है। जितना मुझे कलर वैसे दिख रहा है ना उतना दिख नहीं रहा है आ, वीडियो में। तो आप इसको बनाकर ही देखिएगा। इसको हम हरी पत्ती से गार्निश करेंगे, धनिया की पत्ती से। और मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगी, मैंने एक टमाटर प्याज के जो सैंडविच हैं वो एक रेसिपी बिगनर्स के लिए डाली हुई है और वो बहुत चल रही है क्योंकि इजी है। तो मुझे यकीन है कि ये भी बहुत चलने वाली है क्योंकि बहुत आसान है और खाने में टेस्टी है। आज हम गोभी के परांठे के साथ इसको सर्व करने वाले हैं। Thank you so much for watching my recipe.